तो भाई लोग आज हम लोग चलेंगे सर्कुलर मोशन के नुमेरकल्स को या उसको अप्लिकेशन्स बुलें ठीवनी हम लोगा फेंटास्टिक होई चुका और दिखें मैं एक बात बता दू दोस्त ये प्लेटफर्म को हम लोग बहुत अच्छा बनाएंगे किस संदरव में मैंने हिंडी बहुत ज्यादा अच्छा हिंडी बोल दिया किसरे रे फ massive एकिया होना चाहिए क्वालिटी नॉलेच या क्वालिट्इ से अर रिजल्ट डेखें मैं अब को ये बताये तामहं तहें दिल से कि ये प्लेटफर्म करिया आने कि आने वाले दिनों हम आप बस इस प्लेटफर्म से जुरे रहें ठीक है और दोस्त क्या बोलूँ हां एक और बात में बोलना चाहरा हूं कि आप एक्जामनेशन हॉल में बैठेंगे कि हम लोगा गारंटी है कि आप टॉप रैंक के मार्क्स को इसली स्कूर कर लेंगे यह ऐसा प्लेट फार्म अलोग बनाने जाएंगे अब चला जाए बात कम किया जाए काम को बढ़ाया जाए तो कि दोस्त चलिए देखें अब हम नुमेरिकल स्कूर्ट करते हैं कॉंसेप्ट चलिए देखें इसमें हमने यह लिया है वर्टिकल स्कूलर मोशन क्या है और उससे रिलेटेड देखें मैं यह क्या बताना चाहा हूं यह छोटे-चोटे क्वाइंट्स आप गैदर किजिए और उसको इंप्लिमेंट किजिए आप कोश्यंस में तो हमारा टार्गेट क्या ह आप अप्लिमेंट करने की कोश्य करेंगे तो कुछ हम लोग चलते हैं कुछ एक्जांपल से चलते हैं दोस्त तो देखें एक एक एक्जांपल हमने लिया है वर्टिकल सब्रों मोशन का ओके मतला इससे रिलेटेड क्या-क्या पैरामिटर्स हैं वह सब समझेंगे तो भैस स क्या-क्या पैरामिटर्स है यह से नहीं समझें जैसे यहां पर एक एक एंड आप नियल से लगा दिए वो वर्टिकल वाल में है अब दूसरा इंट पर एक मास लगा दिए मास टाइट कर दीए अब दीखे मास भाड़ी होना चाहिए थ्रेड के रिस्पेक्ट में अभी के डिस्कसन में मतलब मालीजे कि मास अगर 2 kg हो तो थ्रेड सपोस कर लीजे 10 ग्राम हो 20 ग्राम हो चलेगा तो अब हम लोग डिस्कसन ये स्टार्ट करते हैं हां तो दीखे जब आप इस द्रेंड को होड़ेंटल रखेंगे जैसे ये पॉइंट और एस मास को हटा सब्सक्राइब यह यह प्योंट अपर मास है मैं इस हाथ को यह मास ऐसे गिरेगा वोगिकल सर्कल भी उप्योटाएगए तो आप बताएगे क्या क्या पैरामिटर होगा तो पैरामिटर स अएक्सिलरेशन गोगा? इस अब्जेट्ट major. ऐह बॉल्ल का एक्सिलरेशन गोगा? टेंशन क्या होगा? वैल सटी क्या होगा? बहुत सारी चीज हम निकाल सकते है हना जैसे, follow, यहां पर टेंशन गोगा हना ग्मार्चण क्यिस्त दूस्त यह देखिये इस देंगे तक तो क्रिये ठोगा ही मैं बस होल्ड कर रखा हूं और हाग छोड़ा तो जिस वक्त आप छोड़ेंगे न उस वक्ति स्थ्रेंड में कोई फोर्स क्रियेट नहीं होगा दोस्त अब देखें यहां पर mg लगा हाँ अब यहां पर क्या होगा यहां पर tension क्या होगा जिरो और यहां पर tension क्या होगा at lowest point यह lowest हो गया यह topmost point हो गया तो यह topmost point पर tension क्या होगा भाई साब बंदू जीरू और lowest point पर threat में tension क्या होगा maximum कितना से होगा magnitude क्या होगा हमारा means concern क्या है दोस्त magnitude हाना तो देखें मतलब यह magnitude को जानना हमारा mean concern है एक और बात चलते हैं यह यहां पर Vलाजिक क्या होगी बरीक्सिम्म होती है। आधवी दिरंगा निद विता रहा है कि I uses ये हिए यह है वो çek न आध़ शी कि है जाया और यहां पर क्या है आप देखी आप देखे यहां पर कि यह एक शादर दिधा लैजी थो यह एक इस दारिकशन क्या वा आधमाँगा टनिद्धकल जिए और इसको क्या बोलिए भर्ज कर तो यह नेट वेलास्ती होगा दो एक वेलास्ती क्या होगा होगा समझके बात आपको अब दिखिया आगे तो मेरे यह कुस्षन है कि कब वर्जिकल ग्रास्ती मैक्सिमूम होगा बहुत सारी points निकाल सकता हूं मैं और कब horizontal velocity maximum होगा तो आप यह बताएjur lies movie तो यहOoh at least most point पर horizontal velocity maximum होगा और vertical velocity यहां पर क्या होगा 0 & in here go और total velocity 0 होगा तो कहां पर vertical velocity maximum होगा और यहां maximum होगा भईया और भी क्या क्या points निकाल सकता हूंおい अर और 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 एक्सेलरेशन के बादे मित्वलते हैं जैसे देखे एक्सेलरेशन जैसे माली कि यहां पर एक्सेलरेशन क्या होगा जीरो होगा गलत गोल दिया यहां पर एक्सेलरेशन क्या होगा और इस मास को अर्थ किचेगा न तो जी एमगी फोर्स लगेगा और इस और कोई फोर्स है तो इसोर कितना होगा एक्सेलेशन किया थिद्धक है सुसिजिट्फिभा और यहा यहां के जा राया है यह यह मुझ आ से अ एसे मुझ दिर इक मिनट गए ऐसे मुल गया दिखिए दिखिए ऐसे चला गया कर्व यह टेंसर हाइब होगा इस एक अड़ी कि टेंसर हाइब होगा और फोर्स लगाएगी वह कमजोर लगाएब के इस अड़ा होगा तो दिखें हम क्या जानना चाह रहे हैं यहां पर की मिल बात को समझेगा यहां पर acceleration मी समझे यह ऐस सी चला गया त warten हो गया आपे एक्सलिश क्या होगे और यहां पर एक्सलिशन क्या हो हम ध्यक्रón शिवान ज्विक्त अफ्रägरर गजूफंच हुर। तो हम क्या कहना चा रहे हैं कि यह जो नाइंटी दिगी का units in यहां पर acceleration down, यहां पर acceleration up मेरे दोस्त, अब देखे, तो कहने का मतद यह है, हम क्या निकान बचा रहे हैं, कोई भी चीज जो change होता है, वो continuously होता है, abrupt changes नहीं होते हैं, नेचर में, तो देखे, यहां पर acceleration down है, यहां आप है, यानि इसके अंदर में क्या क्या हुआ होगा, acceleration, त गोगा, तो, नेट एक्सलेएशन होगा, इन नोरों के बीच में, मैं आपसे यह कहना चाहाँ, कि यहां पर accelerationईसे होगा, और यहां पर acceleration ऐसे होगा, तो देखे, यहां पर acceleration क्या है, ऐसे, और ज़स्त यहां पर, मेरा बात को समझे, यहां पर acceleration किदर होगा, तो एक centripetal acceleration तो दिखें मैं आपको क्या करना चाहां आप पेरी बात को समझेगा एक मिनिट यह कुछ ज्यादा अमने लिप दिया है यहां डाउन वड़ा ना यहां ऐसे जुका हुआ होगा क्योंकि यह ऐसे एक्सेलिशन होगा फिर यह ने टैक्सेलिशन एसे होते हुए तो यह सारी बातों को अब यह लोग डिसकस करेंगे तो चला जाए दोस्त चलिए